हाई फ्रेंडा वो तोरी फ्रेंड दोस्टों मैं आपके इतना रिक्रेस्ट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अरेदी सिवानी कुमारी हार गई तो समझो देश की 70% ओबादे जो गाउं में रहती है वो हार जाएगी फ्रेंड इत्ती तेज अंदी यार पानी बरसे इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अरेदी सिवानी कुमारी हार गई तो समझो देश की 70% ओबादे जो गाउं में रहती है वो हार जाएगी गाउं का टैलेंट हार जाएगा गाउं की उमीद हार जाएगी गाउं की मिट्टी हार जाएगी गाउं की पगड़ी गिर जाएगी क्योंकि सिवानी कुमारी अकेले विग बोस में नहीं गई है बलकि गाउं की उमीद लेकर गाउं की मिट्टी लेकर गाउं की टैलेंट लेकर उन लोगों के बीच में गई है जो गाउं के लोगों को गवार कहते है और आपने तो गाला सुना ही होगा कि देसी देसी ना बुल्या कर छोरी रे हम देसी की फैन है दुनिया सारी रे तो दोस्तों जो लोग गाव को गवार बोलते हैं गाव के देशी लुक को बेकार बोलते हैं अब आ गया है उन्हें उनकी आउकाद दिखाने की नमस्कार दोस्तों दोस्तों क्या आप सिवानी कुमारी को जानते हैं हाँ वही सिवानी कुमारी जो कुछ सालों पहले टिक टोक पर हाई फ्रेंडा देखो मैं तुमारे लिए चपल लाई हूँ कहकर काफी फेमस हुई थी काफी वाइरल हुई थी थे अब को टिक टोक बंद हो गया है लेकर फिर भी इंस्ट्राग्राम पे रौड़ी यूटूब पे सिवानी कुमारी के फालोवर काफी जादा हैं दोस्तों यह सिवानी कुमारी कुछ दिर पहले बिग बोस में गई थी लेकिन अब खबर आ रहा है कि यह बिग बोस से बाहर होने वाली है यह खबर सुनके उनके जो फैंस है जो फालोवर है उन्हें काफी बुरा लग रहा है काफी घबराय हुए हैं तो मैं आपको बता दूं कि बिग बोस में उनका नॉम जो है नॉमिनेट कर दिया गया है और आपको पता होना चाहिए कि बिग बोस में जब नॉम इनको पसंद करते हैं, सिवानी कुमारी के फालोवर हैं और आप चाहते हैं कि सिवानी कुमारी बिग बोस में बनी रहे हैं, बिग बोस जीत कराएं, तो आपको ज्यादा ज्यादा सिवानी कुमारी को वोट करना होगा, सिवानी कुमारी को वोट करना होगा, 29 रुपे का सब् बता चले कि हम गाओं के लोग गवार नहीं बलकि टैलेंटेट होते हैं और तुमसे ज़्यादा एडवांस भी होते हैं और अंतनों नहीं भी बता दो कि हम सिर्फ टैलेंटेट ही नहीं एडवांस ही नहीं बलकि पावर वाले भी होते हैं और अंतनों गाना भी चला दो कि दे से की फैन है दुनिया सारी रे उन्हें बता दो लिख के दे दो कि दुनिया फैन सिर्फ हम देशी लोगों की है